दोस्तों ये form number one Aadhaar enrolment and update form है। ये उन लोगों के लिए है जिनका एज 18 साल है या 18 साल से ज़्यादा है। तो गाइज इस फॉर्म के थ्रू क्या क्या काम कर सकते हैं, इस फॉर्म के थ्रू अगर जिनका आधार कार्ड नहीं बना है वो आधार कार्ड बनवा सकते हैं भर के, और जिनका आधार कार्ड पहले से बन गया है वो आधार में कुछ चेंजिंग करवाना चाहते हो, जैसे नाम, डेट ऑफ बर्थ वगैरह जो भी हो वो चेंज करवा सकते हैं। तो चलिए मैं इसको भरने के लिए बता देता हूँ। मैं इसमें भर के बताऊंगा, नया आधार कार्ड बनवाने के लिए मैं भरूंगा। तो गाइस भरने के लिए सबसे पहले आपको एक नंबर में पर्पस पे इनरोलमेंट पे टिक कर देना है। आपको नया आधार कार्ड बनवाना है तो अगर आपको आधार में कुछ अपडेट करवाना है जैसे नाम, डेट ऑफ बर्थ, एड्रेस वगैरह, तो यहाँ पे अपडेट पे टिक कर लेंगे। तो मैं नया आधार कार्ड बनवाने के लिए यहाँ पे भर रहा हूँ, तो यहाँ पे टिक लगा लिया हूँ। उसके बाद सेकेंड नंबर में देखिए यहाँ पे रेजिडेंट इंडियन पे टिक लगा लेना है। उसके बाद यहाँ पे देखिए तीन नंबर में नेम यहाँ पे लिख देना है। जिनका आधार कार्ड बनेगा उनका नाम यहाँ पे रहेगा, उनका पूरा नाम। उसके बाद यहाँ पे जेंडर आपको लिखना होगा, स्त्रीलिंग पुल्लिंग यानी मेल फीमेल जो भी है टिक लगा लेना है। उसके बाद यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे डाल देना होगा। डेट ऑफ बर्थ डालने के बाद यहाँ पे अगर डेट ऑफ बर्थ सर्टिफिकेट है तो इस पर टिक लगा लेना होगा। अगर डेट ऑफ बर्थ सर्टिफिकेट नहीं है तो यहाँ पे जितना एज हो रहा है लिख देंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे डिक्लेरेशन पे टिक लगा लेंगे। अगर डेट ऑफ बर्थ है तो यहाँ पे नहीं भरना होगा, यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ भर के यहाँ पे वेरीफाइड कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पे ईमेल आईडी आपको भर देना है। ईमेल आईडी भरने के बाद यहाँ पे मोबाइल नंबर आपको अपना भर लेना है। उसके बाद देखिए यहाँ पे गाइस चार नंबर में डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और यहाँ पे हेड ऑफ फैमिली, यहाँ पे दो ऑप्शन है। तो आपके पास अपना डॉक्यूमेंट है, कोई भी आपका आईडी प्रूफ है तो अपने आईडी प्रूफ के हिसाब से ये आधार कार्ड बनवा सकते हैं। अगर नहीं है तो हेड ऑफ फैमिली बेस करवा सकते हैं। तो हम डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन पे किए हैं। उसके बाद देखिए गाइस यहाँ पे आना है। सबसे पहले पाँच नंबर में देखिए एड्रेस भरना होगा। तो एड्रेस भरने के लिए सबसे पहले केयर ऑफ में यहाँ पे देखिए फादर्स का नाम आप पूरा डाल देंगे। उसके बाद यहाँ पे अगर आप सिटी में रहते हैं तो यहाँ पे देखिए house number, building number, flat number यहाँ पे आपको भर देना है। फिर यहाँ पे स्ट्रीट भर देना है। फिर यहाँ पे लैंडमार्क भर सकते हैं। उसके बाद देखिए अगर आप गांव देहात से हैं तो यहाँ पे वार्ड नंबर भर देंगे। उसके बाद यहाँ पे देखिए अगर आप विलेज या गांव में रहते हैं तो यहाँ पे अपने विलेज गांव का नाम लिख देंगे। अगर आप टाउन में रहते हैं तो अपने टाउन का नाम यहाँ पे लिख देंगे। उसके बाद आप यहाँ पे अपना पोस्ट ऑफिस का नाम यहाँ पे भरेंगे। पोस्ट ऑफिस का नाम भरने के बाद यहाँ पे पिन कोड आपको भरना होगा। इस वाले बॉक्स में पिन कोड भर देंगे। पिन कोड भरने के बाद आपको यहाँ पे सब डिस्ट्रिक्ट यहाँ पे अपना भर देना होगा। उसके बाद यहाँ पे आपको अपना डिस्ट्रिक्ट यानी आपको अपना ज़िला यहाँ पे भर देना होगा। फिर यहाँ पे आप किस स्टेट से हैं वो अपना स्टेट यहाँ पे आप लिख देंगे। उसके बाद देखिए गाइज यहाँ पे आईडी टाइप में पूछ रहा है आप आईडी में क्या लगा रहे हैं, तो यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे voter ID card, driving licence या पासपोर्ट, राशन कार्ड जो भी आप लगा रहे हैं वो यहाँ पे आप लिख देंगे।
उसके बाद यहाँ पे प्रूफ ऑफ एड्रेस में क्या दे रहे हैं, जो भी दे रहे हैं यहाँ पे आप लिख देंगे। उसके बाद गाइज यहाँ पे proof of date of birth में आप क्या लगा रहे हैं, वो यहाँ पे बर्थ सर्टिफिकेट हो तो यहाँ पे बर्थ सर्टिफिकेट लिख देंगे। उसके बाद गाइज देखिए मैं इसको थोड़ा सा ऊपर कर लेता हूँ, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं। उसके बाद देखिए गाइज यहाँ पे छः नंबर में हेड ऑफ फैमिली बेस अगर आप इनरोलमेंट या अपडेट करवा रहे हैं तो यहाँ पे देखिए फैमिली मेंबर में किसी का भी यहाँ पे नाम भर सकते हैं, जैसे माता हो या पिता या कोई भी गार्जियन का यहाँ पे नाम डाल देंगे। उसके बाद यहाँ पे उनका आधार नंबर भर देंगे। फिर यहाँ पे उनसे क्या रिलेशन है इस पर टिक लगा लेना है, मदर हैं या फादर हैं जो भी हैं टिक लगा लेंगे। उसके बाद यहाँ पे देखिए जो भी यहाँ पे आपका गार्जियन बना है उनसे यहाँ पे हेड ऑफ फैमिली में यहाँ पे सिग्नेचर करवा लेना है। उसके बाद देखिए ये सात नंबर गाइज नहीं भरना है, जिनको अपडेट करवाना है आधार कार्ड में, उनका आधार कार्ड पहले से बना हो उसमें कुछ चेंजिंग करवाना हो, जैसे नाम, बायोमेट्रिक फ़ोटो या डेट ऑफ बर्थ, एड्रेस, वो लोग इसको भरेंगे। जिनका नया आधार कार्ड बनेगा वो इसको नहीं भरेंगे। उसके बाद देखिए यहाँ पे डिक्लेरेशन को पढ़ लेना है। पढ़ने के बाद देखिए यहाँ पे जिनका आधार कार्ड बनेगा या जिनका आधार कार्ड में कुछ चेंजिंग होगा उनका यहाँ पे सिग्नेचर हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे डेट भर देंगे, फिर यहाँ पे टाइम भर देंगे। तो कुछ इस तरह से आपका जो है फॉर्म कंप्लीट हो जाता है। तो इस तरह से भर के आप अपने आधार कार्ड बनवा सकते हैं या आधार कार्ड में कुछ चेंजिंग करवा सकते हैं।